आज के अंक में हम जानेंगे कि घर का वास्तु किस प्रकार का होना चाहिए। हमारे कहने का अर्थ है कि घर का वास्तु किस तरीके का हो कि घर के वास्तु की सभी चीज़ें संतुलित अवस्था में हो। जब आपके घर का वास्तु संतुलित अवस्था में होता है, कहने का अर्थ है कि वास्तु में पंच तत्व होते हैं, जैसे जल तत्व, अग्नि तत्व, पृथ्वी तत्व, वायु तत्व और बीच में ये आकाश तत्व। इन पंच तत्वों का संतुलन ही वास्तु है। इन्हीं पंच तत्वों से संसार के सारे चीज बने हुए हैं। हमारा बॉडी भी इन्हीं पंच तत्वों पर है। और पंच तत्व का असंतुलन जिस प्रकार से किसी व्यक्ति को रोग व्याधिग्रस्त बना देता है, ठीक उसी प्रकार वास्तु में इन पंच तत्व का असंतुलन वास्तु को बिगाड़ देता है। तो आज हम जानने का प्रयास करेंगे कि वास्तु बैलेंस्ड किस प्रकार से हो। जब हम जल तत्व की बात करते हैं तो जल तत्व का जो स्थान है वो मूल रूप से नॉर्थ की दिशा में कहा जाता है। नॉर्थ की दिशा में हम एक अप्रोक्सीमेट बात करें लगभग लगभग, तो ये जो दिशा आपको दिख रही है ये पूरी जल तत्व की दिशा है। ये ये जल तत्व की दिशा है। जल तत्व के दिशा में किन चीज़ों का निर्माण करें? सबसे पहले कि जिस तत्व में यहाँ इस क्षेत्र में ये जल का दिशा है, आप इस क्षेत्र में जल की व्यवस्था कर सकते हैं, वाटर की व्यवस्था यहाँ कर सकते हैं। इस क्षेत्र में आपको पूजा घर की व्यवस्था यहाँ करनी चाहिए। पूजा घर यदि आप रखते हैं तो पूजा घर की व्यवस्था करें। आपके घर में पढ़ने वाले छात्र हैं, स्टूडेंट हैं, तो उनका कक्ष आप इस क्षेत्र में बना सकते हैं, शयन कक्ष। आपके यहाँ यदि गेस्ट रूम भी बनाना है तो इसके लिए एक स्थान है, परंतु इस क्षेत्र में भी गेस्ट रूम बनाया जा सकता है। तो इन सब आपको घर में बरामदा बनाना है, ओपन स्पेस रखना है, तो इस क्षेत्र में बरामदा या इस क्षेत्र में आप ओपन स्पेस रख सकते हैं। खाली रखना है तो इस क्षेत्र को प्राथमिकता आप दे सकते हैं। ये हो गई इस क्षेत्र, ईशान वाले क्षेत्र का वास्तु। बात करेंगे पूर्वी क्षेत्र में, तो पूर्वी क्षेत्र में हमें क्या-क्या करनी चाहिए। पूर्वी क्षेत्र सोशल कनेक्टिविटी का क्षेत्र है, सामाजिकता का क्षेत्र है। आप किस किस प्रकार से लोगों से जुड़ सकते हैं, उनके साथ वर्क कर सकते हैं, वो ये पूर्व क्षेत्र देता है। पूर्व क्षेत्र का असंतुलन सामाजिक सौहार्द को बिगाड़ सकता है, आपसे कनेक्शन करने वाले लोगों को रोक सकता है, आप लोगों से कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। इस क्षेत्र में कक्ष बनाया जा सकता है, बरामदा बनाया जा सकता है, शयन कक्ष भी बनाया जा सकता है। ये सारी चीज़ें आप पूर्व में कर सकते हैं।
अग्नि वाले क्षेत्र हैं, प्राथमिकता दें कि इस क्षेत्र में आप रसोई घर का निर्माण करें, आग्नेय का क्षेत्र अग्नि प्रज्वलित कर लें। घर में जनरेटर रखा है, घर में इन्वर्टर रखा है, हैवी इक्विपमेंट है कुछ हीट प्रोड्यूस करने वाले, वो भी आप इस क्षेत्र में रख सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं क्या अग्निकोण में शयन कक्ष बनाया जा सकता है? बिल्कुल बना सकते हैं। ध्यान देना है कि हम जब इसे एक 22.5 डिग्री के अप्रोक्सीमेट एक एरिया आता है, इस क्षेत्र में हम अपना सर नहीं रखेंगे और बेड को इस प्रकार से एडजस्ट कर लेंगे तो हम इस क्षेत्र में भी सो सकते हैं। बात करेंगे दक्षिण दिशा, तो यह दिशा आपके सोने के लिए, स्थिरता के लिए, अच्छी निंद्रा के लिए, आपके पावर एंड कॉन्फिडेंस का जोन कहलाता है। ये आपके पावर कॉन्फिडेंस को बढ़ाने वाला ये क्षेत्र है। तो दक्षिण दिशा का बेडरूम अच्छा माना जाता है। यहाँ आप बेडरूम इस क्षेत्र में बना सकते हैं। ये बेडरूम आप यहाँ बना सकते हैं, यहाँ बना सकते हैं। और किन चीज़ों को यहाँ कर सकते हैं? इन क्षेत्र में आप बेडरूम बना सकते हैं, इन क्षेत्र में आप सीढ़ी बना सकते हैं, इन क्षेत्र में आप चाहें तो स्टोर भी बना सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप दक्षिण दिशा में कर सकते हैं। दक्षिण के बाद एक क्षेत्र आता है, ये टॉयलेट का क्षेत्र, ये है डिस्पोजल एक्टिविटी का क्षेत्र। यहाँ डिस्पोजल एक्टिविटी, शौचालय है, इन सब चीज़ों का निर्माण यहाँ किया जा सकता है। नैऋत्य कोण, ये अस्थिरता का क्षेत्र है, ये बेडरूम के लिए अच्छा माना जाता है। जब दिन भर के थकान के बाद आप सोते हैं तो ये स्थान यदि यहाँ बेडरूम है बहुत अच्छा है। इस क्षेत्र में क्या नहीं होना चाहिए? बरामदा नहीं बनावें, टॉयलेट नहीं बनावें, रसोई नहीं बनावें, इस तरह की चीज़ों से बचे। यहाँ बेडरूम बना लें, यहाँ सीढ़ी घर भी बनाया जा सकता है, यहाँ शयन कक्ष बना सकते हैं आप। पश्चिम की ओर आवे तो इस क्षेत्र में भी आप शयन कक्ष बना सकते हैं, सीढ़ी घर बना सकते हैं। इस क्षेत्र में स्टूडेंट को, घर में यदि पढ़ने वाले कोई बच्चे हों तो इस क्षेत्र में मैं जो घेर रहा हूँ ये क्षेत्र आता है, इस क्षेत्र में स्टूडेंट का भी रूम बनाया जा सकता है। एजुकेशन के लिए और सेविंग के लिए ये क्षेत्र बहुत अच्छा है। रिलेशन और स्किल के लिए यह क्षेत्र बहुत अच्छा है। ये क्षेत्र डिस्टर्ब होगा तो रिलेशन एंड स्किल डिस्टर्ब होने लगते हैं। यह क्षेत्र यदि डिस्टर्ब होगा तो एजुकेशन एंड सेविंग डिस्टर्ब होता है। तो इन सब क्षेत्र में आप शयन कक्ष बना सकते हैं, सीढ़ी घर भी बना सकते हैं। पश्चिम के बाद ये क्षेत्र आता है कुछ, फिर डिस्पोजल एक्टिविटी, अनवांटेड चीज़ों का, डिप्रेशन का जोन, इस क्षेत्र को हम शौचालय के लिए, बाथरूम के लिए यूज करते हैं। वायव्य कोण, वायव्य कोण में क्या क्या कर सकते हैं? बेडरूम बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। गेस्ट के लिए बेडरूम इस क्षेत्र में सर्वोत्तम है। आपके घर में कोई सर्वेंट है, नौकर है, तो इस क्षेत्र में उसे बेडरूम दे सकते हैं। ये ये जो क्षेत्र आ रहा है, ये जो क्षेत्र आ रहा है, न्यूली मैरिड पर्सन है, कोई कपल है, उसे इस क्षेत्र में आप बेडरूम अवश्य दे दें। ये क्षेत्र उनके लिए सबसे अच्छा है। ये क्षेत्र में स्टूडेंट को ना दे, मन भटकेगा उसे, उसका। उत्तरी क्षेत्र, ये कुबेर का क्षेत्र है, गेन का क्षेत्र है। आपको जो लाइफ में अपॉर्चुनिटी मिलते हैं, मौके मिलते हैं, वो इसी क्षेत्र से मिलता है। ये क्षेत्र को शुद्ध रखें, साफ सुथरा रखें, अच्छा रखें। बेडरूम बना सकते हैं, बिल्कुल यहाँ आप बेडरूम बना सकते हैं, कहीं कोई समस्या नहीं है। यहाँ पर जो आता है ईशान और नॉर्थ के बीच में, ये क्षेत्र आता है आपका, आपकी इम्यूनिटी एंड हेल्थ का। ये क्षेत्र महत्वपूर्ण है। ये क्षेत्र यदि डिस्टर्ब हुआ ये क्षेत्र, तो कहीं ना कहीं आपके घर के लोगों का स्वास्थ्य डिस्टर्ब हो सकता है। हेल्थ एंड इम्यूनिटी का क्षेत्र, तो यहाँ का विशेष ध्यान रखें। टॉयलेट कभी नहीं, सेप्टिक टैंक कभी नहीं, इन सब चीज़ों से आपको बचना है। भारी निर्माण कभी नहीं, स्टोर कभी नहीं। अब बच जाता है हमारा केंद्र, ब्रह्म स्थान। प्राचीन समय से ही ब्रह्म स्थान को खुला रखने का प्रावधान है, विचार है। आप इस स्थान को यदि भारी निर्माण ना करें किसी भी प्रकार का, यहाँ पर शयन कक्ष ना बनावे, इसे बैठक के रूप में यूज करें, ये सबसे अच्छा है। अपने घर का हॉल रख सकते हैं, लिविंग एरिया यहाँ रख सकते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ चलेगी। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, पुनः बात करेंगे हम। धन्यवाद।